नमस्कार, कैसे हैं आप? वैकल्पिक चिकित्सा में मैं Nirdosh Kaushik आपका हार्दिक अभिनंदन करती हुई आज आपको अर्क के पौधे, आक के पौधे के विषय में बताना चाहती हूँ कि आक के पौधे से कितने रोग दूर होते हैं। आधा सीसी, मिर्गी, उल्टी, मोतियाबिंद, आंख का फूला, दांत की पीड़ा, दांत का निष्कासन कैसे होता है, कर्णशूल, कान का दर्द, सिर की खुजली और बवासीर, ये सब हृदय की उत्तेजना, ये सारे रोग जो है इससे दूर होते हैं। उदर पीड़ा, कफजन्य रोग, कीड़ों की जो समस्या होती है, वो जो मल में कीड़े निकलते हैं, वो सभी समस्या को दूर करते हैं। ये छोटे छोटे इसके फूल हैं, ये पूर्ण विकसित फूल है और ये इसके पत्ते हैं। तो मित्रों, हम आज बताएँगे कि दांत का जो रोग है, कष्ट कैसे दूर होता है। आक के दूध में रुई भिगोकर लें और फिर उसको घी में मल लें रुई को। जब गोली सी वो बन जाए तो दांत के अंदर दर्द जहाँ हो रहा है, खोखल हुई है, वहाँ रख लें तो तुरंत दाढ़ की पीड़ा, दाढ़ का दर्द ठीक हो जाएगा। दूसरा उपाय है आग के दूध में नमक मिलाकर दांत में लगाएँ, मसलें उसको मंजन की तरह, तो दांत का रोग बिल्कुल चला जाएगा, दर्द जड़ से चला जाएगा। तीसरा उपाय है उंगली जितनी मोटी जड़ को आग में शकरकंदी की तरह भून लें और थोड़ा ठंडी हो तो उससे फिर हम दांतुन करें तो दांत की पीड़ा, दांत में वाई वादी जो भी कुछ खून और विकार जमा हुआ सब निकल जाएगा। अब जो आगे से मित्रों कुच्ची सी बन जाती है दांत का, हम मंजन जब उससे दांतुन करते हैं उसको काट दें तो बाद का भाग अपने आप फिर दोबारा बाद में वैसे ही काम आ जाता है। अब दांत हम निकालें कैसे? जैसे बहुत दांत हिल रहा है, दर्द है, पीड़ा है, निकल नहीं रहा, तो उस पर आग का दूध लगाएँ और लगाने के बाद वो आसानी से, सरलता से निकल जाता है। उसके बाद एक और उपाय है दांत निकालने के कि आग के आठ दस पत्तों को दस ग्राम काली मिर्च के साथ पीसें और थोड़ी हल्दी व सेंधा नमक मिलाकर मंजन करें तो इससे दांत मजबूत भी रहेंगे और रूटा हुआ दांत आसानी से निकल जाएगा। तो आज मैंने बताया आपको दंत रोग, दंत पीड़ा आक के पौधे से हम कैसे समाप्त करें, कैसे करें हम आक का प्रयोग, तो ये आपने देखा। आज की श्रृंखला में बस इतना ही। मुझे लाइक और सब्सक्राइब आप अवश्य करें। धन्यवाद।